मैं निशा पांडे मोतिहारी न्यूज़ चैनल से। आज 1 अप्रैल 2018 को कार्यपालक सहायक एवं आवास कर्मियों के हड़ताल का सातवां दिन है। आज से हड़ताल में धरना के साथ साथ भूख हड़ताल भी शुरू हो गया है। आंदोलन कर रहे कर्मचारियों की उम्मीद उस वक्त और बढ़ गई जब Bihar Rajya के मुख्य विपक्षी पार्टी Sri Lalu Prasad Ji की Rashtriya Janta Dal aur Sri pappu yadav की Janadhikar Party ने आंदोलन को अपना समर्थन दिया है। राजद प्रदेश उपाध्यक्ष रत्नेश्वरी उपाध्याय aur Janadhikar Party के जिला अध्यक्ष मुख्तार प्रसाद गुप्ता ने हड़ताल का समर्थन किया है। कार्यपालक सहायक एवं आवास कर्मी के भूख हड़ताल पर बोलते हुए Bihar Rajya Karyapalak Sahayak Sewa Sangh के जिला अध्यक्ष नासिर खान ने कहा है कि अभी सरकार बहरी बनी हुई है। वहीं उन्होंने कहा है कि हड़ताल जब तक मांग पूरी नहीं होगी तब तक हड़ताल जारी रहेगा। मोतिहारी न्यूज़ चैनल की तरफ से मैं आपको ये कहना चाहूँगी, हमारे सरकार को जनता की बातें सुननी चाहिए, अपने कर्मचारियों की बातें सुननी चाहिए। वही मैं बताना चाहूँगी, बिहार में शासन कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यूनाइटेड को छोड़कर सभी पार्टी इस हड़ताल के समर्थन में आ गई है। तो अब उम्मीद की जा सकती है बहुत जल्द कार्यपालक सहायक एवं आवास कर्मी की मांग पूरी होगी।